हेलो एलकम दोस्तों मैं वो किशूर आप देखरो राते बीट सोर आज के इस वीडियो में हम आपसे बात करने वाले वीवो वी-19 में बैक अप एंड रिसेट कैसे करें तो प्लीज वीडियो को भीना स्किप के एंड तक देखे रहें और आप हमारी चैनल पर नए हो तो प्लीज चैनल को भी सब्सक्राइब कर जीगा ताकि ऐसे वीडियो में आप तक पहुंचाते रहें तो चलिए दिखारते आपको तो दोस्तो वीडियो सुरू करने से पहले मैं आपको बता दूँ यहां पर आपका डेटा है वह को इंस्ट्राइब कर लिजे क्योंकि यहां पर आपका मोबैल पूरा फॉर्मेट होने वाला है मतलब सब कुछ डिलेड होने वाला है तो सबसे पहले जाए सेटिंग्स में दोस्तों सेटिंग्स में जैसे जाओगे निचे की तरफ एक ओक्सन देखने को मिले का आपको सिस्टम मेनेजमेंट का तो यहां पर दूस्तों आपको एक बार क्लिक करना है जैसे यहां पर क्लिक करोगे तो यहां पर निचे की तरफ में is all data reset लिखा हुआ है तो यहां पर एक बार क्लिक किजिए तो यहां पर आपका मतलब जितने भी account से यह सारी मतलब हो रहा है अभी यह सब कुछ format हो जाएगा यहां पर लिखाए format font storage तो यहां पर क्लिक किजिए फिर नीचे की तरफ एक option देखने को मिलता है clear now तो यहां पर क्लिक किजिए जस्ट कुछ second wait किजिए तो यहां से फिर ok कर दिजिए यहां पर फिर verify होगा थोड़ा wait किजिए अब दोस्तों यह अपना mobile जो है उसको कुछ भी नहीं करना है आपको बस देखे रहे नहीं यह अपने आप ही अगर आपका mobile हैंग होता है या उसमें कुछ other apps आ गई है जो अनिस्टॉल नहीं होती तो यह backup and reset करने से वह सब कुछ सही से ठीक हो जाता है जैसे अब नया mobile लाए थे और जैसे वर्क कर रहा था बिल्कुल वैसे काम करेगा यह mobile तो दोस्तों अभी यहां पर यह जो सेट अप देख लिजिए ध्यान से यहां पर लिखा है इंगलिष तो ऍधोतों हो गया मेरा इंगलीष फीर यहां से नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है है इं है 이식ए कि यह चुड़ पर यहां से करना कि लिख बीर सेख और यहां से अच्ट है निशे है आ भी यहां से नेक्स्ट कर देय 되면 कि यहां से स्किप करलेना यह सब से इप बाद में भी कर सकते हो फिंगर्रिंट हो सब्ता हो कि उप् milan準 के आधे एसे नेक्सठ करना है अब को फिर यहां से एक बार किप करना है आपको कि भी में इसमें से कोई पीति इंश्टॉल मत किजें अभी स्क Quindi कर दिजिए एक बारोल स्किप किजिए तो दोस्तों अभी आप देख सकते हों यहाँ पे लिखा हुआ congratulations use now मतलब हमारा जो backup and reset का पूरा प्रोसेस था दोस्तों वो completely setup हो चुका है तो आप देख सकते हो हमारे जो mobile था वो backup and reset पूरी तरह से हो गया है तो आप देख रहा है हमने जो भी एप्स डाउनलोड की हुई थी वो सारी चली गई है और जैसे नया mobile लाते थे और जितनी कंपनी के एप्स होती है वही रहेगी यह सारा डेटा भी हमारा फॉर्मेट हो चुका है तो आपको यह वीडियो पसंद आई होगी अगर आपको कुछ भी पूछना चाहो कुछ भी समझ में ना ही हो मेरी बात तो मुझे comment box में जरूर बताना तो आज के इस वीडियो में इतना ही दोस्तों देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद ठेंक्यू सो मच झाल